मोहर्रम को लेकर नायब तहसीलदार ने ली मुस्लिम समुदाय के लोगों की बैठक। मनोहरपुर से कृष्ण कुमार वर्मा की रिपोर्ट। मोहर्रम पर्व को लेकर मनोहरपुर में हर वर्ष निकलने वाले अलम सदे का जुलूस कोरोना वैश्विक महामारी के चलते नहीं निकाला जाएगा। मोहर्रम को लेकर उप तहसील परिसर में नायब तहसीलदार महेश ओला की अध्यक्षता में मुस्लिम समुदाय के लोगों की बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें नायब तहसीलदार ने सभी मुस्लिम समुदाय के लोगों से कोरोना वायरस के चलते सरकार की गाइडलाइन का पालन करते हुए मोहर्रम नहीं निकालने की अपील की, जिस पर जामा मस्जिद के सदर हाजी सरदार खान चौहान व ताजिएदार जाफर पठान ने बताया कि मुस्लिम समुदाय ने इस बार मुहर्रम के दौरान निकाले जाने वाले तीन ताजिए नहीं निकालने का निर्णय किया है। जामा मस्जिद के सदर हाजी सरदार खान चौहान ने तहसीलदार महेश ओला को आश्वस्त किया कि मुस्लिम समुदाय द्वारा सरकार की गाइडलाइन का पूरा पालन किया जाएगा। इस दौरान नायब तहसीलदार ने उपस्थित मुस्लिम समुदाय के लोगों का आभार व्यक्त किया। कार्यक्रम के दौरान मुस्लिम समुदाय के अध्यक्ष व जामा मस्जिद के सदर हाजी सरदार खान चौहान, जाफर पठान, बुंदू खान, अनवर तिगाला, रशीद खान, रशीद अहमद, साबिर लुहार सहित कई लोग मौजूद रहे।